देटेर एक बहुत बाद नियूस निकल के आरहा है जिसमेंकी पोमोटर ने बहुत बाद खुला सा कर दिया है तो क्या खुला सा कर दिया है जिसके बाद अभी क्या होने वाला है क्या हम को अपस सैक्री देखनों को मिलेगा या फिर यह लुज दिए शद कर दौन varya तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखना और इस चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब भी कर सकते हो उसके साथी साथ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक वीडियो का लिंक मैंने दिया हुआ है उस वीड सब्सक्राइब आप कैसे हाई में रख सकते हो उसके उपर हमने पूरा का पूरा डिसक्स कर लिया है तो आप उस वीडियो को ज़रू से चीक आउट कर लेते हैं उसके बाद हम लोग कर आई भी देखेंगे तो यहाँ पर आप देखिए कि अभी ब्राइट कॉम ग्रूप का शेयरा है वो अभी करेंट लिए शारा का सारा जो moving averages है उसके नीचे काम कर रहा है यहाँ पर थोरा सा गौर कीजे और यहाँ पर देखिए कि हो या फिर 100 डेमा या फिर 200 डेमा सारा का सारा मूविंग अब राइज के करेंट लिए काम कर रहा है अभी इसी लेवल के आसपास आ चुका है ब्राइट कॉम गुरूप का शियर और अभी फिलाल के लिए गाइस यह शियर अभी आच्छा खासा गिराबाट हो चुका है और करेंटली जो 70 रुबिस का असपास जो सपोर्ट था उसको भी ब्रेक कर दिया है उसके साथ ही साथ आप यहाँ पर थोड़ा सा गौ काया है उसमें ब्रेक कर दिया था और एक और चीज अब ठीक से नूटिस कीज़ेगा तो फिर आपके लिए बहतर होगा इसी लेवल का आसपास यानि कि ट्विंटीथ मार्च को मार्केट ने एक मौका दिया था जिसमें की एक इंभार्टेड हैमर आपको देखनों को मिल र लिए है और सेलिंग बेसर एक अच्छा-खासा निकल के आ रहा था जिसके बाद आप देखिए अभी तो एक अच्छा-खासा फाइट परसेंटेज का लगते हुए जा रहा है अभी कायंट लिगाइस यह जो शेयर है वह और ज्यादा गिराबाती दिखा सकता है और लगभ 2021 में देखनों को मिला था वो सारा का सारा जो तेजी है वो गायब हो जाएगा यानि कि जितने भी सारा इंबेश्यक ने यहाँ पर इंबेश्मेंट किया था वह अगर ऊपर के लेबल का असपास निकल चुके होंगे तो उनको तो प्रॉफिट मिल गया हो गया अगर नहीं निकले होंगे तो फिर उनको तो नुक्सानी बूक करना पड़ेगा क्योंकि अभी करनली आप थोड़ा सा वोल्यूम को भी देखिए कि जब यह चल रहा था उसके बाद आप देखिए वोल्यूम की छोटा-छोटा वोल्यूम आपको दिख रहा होगा जब एक बहुत अच् साईड आचुका था तब तो और ज्यादा एक बहुत बड़ाबार वोल्यूम कोमिला है यह चाहल शारा colaboratif है कोई भी बायार नहीं है तो अगर यह किपान के लिए इतना जादा गिराबाट हो रहा है तो इसके लिए में आपको दिखाऊंगा एक निकल के आ रहा है एक आर्टिकल का जो कि मार्केट टूडे का है और अभी फिलाल के लिए थोरे देर पहले है यह आपडेट आया है आप देखी सकते हो ब्राइट कॉंप शियार हाज फ्रीफॉल और स्टॉक डाउन वाज 87 पर्सेंटेज का कि मार्केट का जो रेगुलेटर है जो कि है सेवी सेवी के द्वारा एक शोक को से नोटीस जारी किया था एट टेक फाम को और उसके बाद ही एक अच्छा खासा डाउन फॉल देखनों को मिल रहा है और इट इस अलसो फ्रैक्ट कॉंसर्ण और मेड अब्जर्वेशन अब और इर्रिगुलरर एन इनकरेक्टिव एलिंग आप शेयर ओल्डिंग पैटर यानि कि कम्पणी के द्वारा जो शेयरुड्डिंग पैटर पब्रिश किया गया था उनमें इनकरेक्ट फाइलिंग बात शाथ इसाथ गैस अभी कम्पनी ने जो भी प्रोफिक्ट जो जिसके वाज़े से अभी से भी ने पकर लिया है और उसके बाद आप देखी सकते हो कि अच्छा खासा भी गिराबाट देखनों को मिल रहा है उसके साथ आप यहां पर देखिए दार रिगुलेटर मेड एक सार्टेन की अब्जर्विशन ब्रैट कॉम से यानि कि ब्रैट कॉ इंपेर्मेंट चार्जेस है अभी यह सफाई दिया है ब्रैट कॉम गुरूप का पॉमोटर होल्डिंग ने उसके साथ है शेयर होल्डिंग पैटर और कॉम्प्लाइमेंट रिपोर्टिंग वह सब कुछ अभी बोल रहा है कि लीगली काम काच करेंगे और लीगली मैटर को करने की चीश्टा करेंगे अभी यह ब्रैट कॉम गुरूप का पॉमोटर का अभी यह कहना है उसके साथ आप देखिए लास्ट वीग ब्राइट कॉम गुरूप का जो पॉमोटर से उन्होंने बताया है कि उनका जो प्लिच जो शेयर है उसको पार्ट को अभी प्लिच कर पास भी और साथी साथ बहुत सारा बैंक के पास 2013 से लेका 2014 के बीच में ब्राइट कॉम गुरूप ने अच्छा खासा अपना जो स्टेक है वह गिरिवी रखा था और इस गिरिवी रखने के बाद जब यह जो डेट है उसको जब मीटा नहीं पाया था उसके बाद इतने ज 2013 से लेका 2014 के बीच में ब्राइट कॉम गुरूप ने अच्छा खासा पैसा श्यार को प्लेज करें के मार्केट से उठा लिया था उसके बाद जब यह पैसा बापस नहीं चुका पाया उसके बाद गायस यह जो सारा का सारा बैंक है वह ओपन मार्केट में सेल कर दिया जिस के वज़े से और जड़ा गिराबार देखनों को मिला है उसके साथ ही साथ गायस अब यह भी देखनों को मिल चुका था कि जो पूमोटर का जो हिस्से दरी है वह बहुत ज़्यादा कम हो गया है और रिटेलर के पास अच्छा-कासा माल पहुच चुका है तो यह कुछ कारा था जिसके वज़े से एक अच्छा-कासा गिराबार देखनों को मिल रहा है यानि कि अभी कायंटली यह जो शेयर है वह फंडेमेंटली अब बहुत ज़्यादा खराब कंपनी है यह के ऊपर आप कभी भी इंवेस्टमेंट मत करना और यह भी आनलाइसिस बहुत रहा है यानि कि 5 रूपी से लेका 2 रूपीस के बीच में यह श्यार अभी गिराबाठ दिखा सकते हैं मैंने जो कहा कि लगबग लगबग और ज्यादा गिराबार देखनों को मिल सकते हैं सपोर्ट काउंटर कुट भी सीन एक 10.90 तो अभी यह सपोर्ट डेवल का आसपास भी आ सक निकल रहा है तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आता है तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिगा और इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हो इन फ्यूचर अगर आपको ब्राइट कॉम ग्रूप के शेयर के बारे में और ज्यादा कुछ जानकरी चाहिए तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो मगर यह जो शेयर है इस यह को आप कभी भी बाई मत करना सो थैंक यू सू मच पर वाचिंग दिस वीडियो